Hello guys, welcome back in English यान। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम अंग्रेजी के 50 ऐसे रोज बोले जाने वाले अंग्रेजी वाक्य सीखने वाले हैं जिनके द्वारा आप सभी लोगों को English बोलना बहुत ही आसान लगने लगेगा और इनके लिए आप लोगों को ग्रामर पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसी तरह टेंसेस के जो मुश्किल रूल्स हैं उनको भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो चलिए गाइस, स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले यहाँ पर देखिए, स्क्रीन पर आपको टेन सेंटेंसेस दिख रहे हैं। सबसे पहले इनको हम पढ़ेंगे। देखिए, सबसे पहला है क्या करूं, what to do. क्या करूं, what to do. अगर हमें कहना है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं, तो क्या करूं इसे कहेंगे English में what to do. उसी तरह अगर कहना है कहाँ जाऊं, कहाँ जाऊं, तो हम इसे कहेंगे वेयर टू गो। कहाँ जाऊं, वेयर टू गो। नेक्स्ट है धीरे बोलो। अगर हमको कहना है कि जोर से मत बोलो, धीरे बोलो, तो हम इसे English में कहेंगे स्पीक स्लोली। स्पीक स्लोली, धीरे बोलो। उसके बाद अगर कहना है कि कब जाऊं, कब जाऊं, इसे कहेंगे when to go. कब का मतलब होता है व्हेन, तो कब जाऊं इसे कहेंगे when to go. Next is क्या खाऊं। अब यहाँ पर आपके सामने काफी सारे अगर डिशेस रखे होंगे और अगर आपको पूछना है कि मैं क्या खाऊं, तो आप कहोगे what to eat. क्या खाऊं, what to eat. उसके बाद नेक्स्ट है अकेले आना। अकेले आना इसे कहेंगे कम अलोन। कम अलोन। अकेले का मतलब होता है अलोन। सो अकेले आना, कम अलोन। किसी को साथ मत लाना, बस तुम अकेले ही आना। इसे कैसे कहेंगे English में, कम अलोन। नेक्स्ट है अंदर रहो, बाहर मत आना, अंदर ही रहो। इसे कहेंगे stay inside. Stay inside. Inside का मतलब होता है अंदर। नेक्स्ट है मुझे आजमा कर देखो। कि काफी बार हम कहते हैं कि मुझे आजमा कर देखो, यानी कि मुझे आजमा कर तो देखो, तो हम इसे कहेंगे English में ट्राई मी। ट्राई मी। काफी छोटा सा सेंटेंस है, केवल दो वर्ड से बना है, ट्राई मी। तो मुझे आजमा कर देखो, इसे कहेंगे ट्राई मी। उसके बाद अगर कहना है कि मैं सहमत नहीं हूँ, अगर किसी के बात से आप सहमत नहीं हो और अगर आपको कहना है कि मैं आपके बात से सहमत नहीं हूँ, यानी कि मैं सहमत नहीं हूँ, तो इसे English में कहेंगे I don't agree. I don't agree. Next है क्यों नहीं, इसे कहेंगे why not.
क्यों नहीं? Why not. जैसे कि काफ़ी बार हम कहते हैं कि क्यों नहीं, मैं ज़रूर आऊँगा। Why not, I will come. तो इस तरह से गाइज यहाँ पर हमने टेन सेंटेंसेस की लिस्ट देखी है। अब हम अगले दस सेंटेंसेस देखेंगे। देखिए अगला है, वहाँ कौन है। वहाँ कौन है। अगर आप कहीं पर अंधेरे में खड़े हो और आपके बाजू से आपको आवाज़ आ रही है और हम कह रहे हैं कि वहाँ कौन है, तो हम इसे कहेंगे हु इज देयर या फिर who is there. Who is there या फिर हु इज देयर, वहाँ कौन है। नेक्स्ट है बाएं मुड़ो। बाएं मुड़ो, इसे कहेंगे turn left. Turn left. Next, आसपास पूछो। अगर कोई व्यक्ति आपसे किसी घर का या फिर किसी का एड्रेस मांग रहा हो और अगर आपको उसका पता नहीं मालूम है तो हम कहते हैं कि मुझे नहीं पता भाई, आप आसपास पूछ लो, यानी कि आसपास पूछो। तो इस सेंस के लिए हम इसे English में कहेंगे आस्क अराउंड। आस्क अराउंड, आसपास पूछो, आस्क अराउंड। क्या पहनूं? What to wear. What to wear, क्या पहनूं? What to wear. यानी कि जैसे आपको कहीं पार्टी में जाना है और अगर आप अपने मम्मी से पूछ रहे हो कि मैं क्या पहनूं, तो इस वक्त आप कहोगे व्हाट टू वियर। क्या पहनूं? What to wear. उसके बाद दाएं मुड़ो, इसे कहेंगे टर्न राइट। बाएं मुड़ो को कहते हैं टर्न लेफ्ट, दाएं मुड़ो को कहते हैं टर्न राइट। नेक्स्ट इज अब क्या, कि भाई अब तो सब कुछ हो गया, अब क्या, तो इसे कहेंगे नाउ व्हाट. अब क्या, नाउ व्हाट. आगे बढ़ो, इसे कहेंगे गो अहेड। आगे बढ़ो, गो अहेड, कि अब तो सब कुछ हो गया, अब क्या करोगे, अब बस आगे बढ़ो, यानी कि गो अहेड। नेक्स्ट इज समझ गए। अगर आप किसी को कोई चीज़ समझा रहे हो और अगर आप उसे पूछोगे समझाने के बाद में कि समझ गए, तो आप कहोगे English में गॉट इट। गॉट इट, समझ गए, गॉट इट। यहाँ पर हम प्रश्न पूछ रहे हैं, इसलिए इसके लास्ट में आएगा क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट इज सामने देखो। टीचर क्लास में अगर पढ़ा रही है और वो सभी लोगों को, स्टूडेंट्स को कहती है कि सामने ध्यान दो, सामने देखो, तो उस वक्त वो आपको कहती है लुक अहेड। लुक यानी कि देखना और सामने का मतलब होता है अहेड। लुक अहेड, सामने देखो। क्या ये सच है? Is it true?
Is it true? क्या ये सच है? क्या सच में उसकी शादी हो गई है? क्या ये सच है? ऐसा कहते हैं ना हम काफ़ी बार। तो इस वाले सेंस में हम कहेंगे is it true? क्या ये सच है? Is it true? इसी तरह आइए अगले और दस सेंटेंसेस देख लेते हैं। कैसे बताऊं कि मैं कैसे बताऊं कि क्या हुआ था, तो हम इसे कहेंगे, कैसे बताऊं को कहेंगे how to tell. How to tell, कैसे बताऊं, how to tell. क्या हुआ, what happened. क्या हुआ, what happened, कि तुम्हें क्या हुआ, तुम क्यों नाराज हो, तो हम कहते हैं कि what happened, why are you sad. Next is धैर्य रखो। धैर्य को कहते हैं English में पेशेंस। सो धैर्य रखो इसे कहेंगे English में have patience. Have patience. Next, मैं ही क्यों। मैं ही क्यों इसे कहेंगे why me. Why me, मैं ही क्यों, हमेशा मैं ही क्यों जाऊं। इस तरह से इस वाले सेंस में हम why me इसका इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट, बहस मत करो। बहस मत करो इसे English में कहेंगे don't argue. Don't argue, बहस मत करो, don't argue. कैसे खाऊं, how to eat. जैसे कि अगर आप बीमार हो और अगर आपको खाना खाया नहीं जा रहा है आपसे, और अगर आप कहोगे कि मैं कैसे खाऊं, मुझसे हो ही नहीं पा रहा है, मैं खा ही नहीं पा रहा हूँ, तो आप उस वक्त कैसे कहोगे, कैसे खाऊं, how to eat. How to eat, कैसे खाऊं, how to eat. आगे बढ़ो, इसे कहेंगे मूव फॉरवर्ड। आगे बढ़ो, मूव फॉरवर्ड। कैसे करूं, how to do. कैसे करूं, how to do. काफी बार हम कहते हैं कि मुझसे ये हो नहीं पा रहा है, अब इसे मैं कैसे करूं, तो कैसे करूं इस वाले सेंस में यहाँ पर हम कहेंगे how to do. कैसे करूं। मुझे जाने दो, मुझे देरी हो रही है, मुझे जाने दो, इस वाले सेंस में हम कहेंगे let me go. Let me go, मुझे जाने दो, let me go. क्या कहूँ, अगर कहना है क्या कहूँ, आप काफ़ी परेशान हो, उस समय आप कहते हो कि क्या बताऊँ, क्या कहूँ, कितना परेशान हूँ, तो क्या कहूँ इस वाले सेंस में हम कहेंगे what to say. What to say, क्या कहूँ, what to से, बताने के लिए कुछ भी तो नहीं है, क्या कहूँ, what to से। और अगले दस मज़ेदार वाक्य है, किससे मिलूं, किससे मिलूं। आप काफ़ी बार पूछते हो ना कि मैं वहाँ जा रहा हूँ शादी में, तो मैं वहाँ पर किससे मिलूं, तो इसे कहेंगे whom to meet, whom to meet, किससे मिलूं, whom to meet। उसी तरह अगर आपको कहना है कि वहाँ किससे मिलूं, तो हम कैसे कहेंगे इसे? Whom to meet there. Last में हम यहाँ पर देयर लगा देंगे, वहाँ के लिए हम यहाँ पर देयर लगा देंगे। So whom to meet there, वहाँ किससे मिलूं। नेक्स्ट is तुम कहाँ हो। अगर आप किसी जगह पहुंच चुके हो और आपको आपके दोस्त की तलाश है, आप किसी को खोज रहे हो और आप उसे कॉल करके पूछोगे कि मैं तो यहाँ पहुंच गई हूँ पर आप कहाँ हो, तुम कहाँ हो, तो हम इसे कैसे कहेंगे? Where are you, where are you, तुम कहाँ हो। इसी तरह अगर हमें कहना है कि तुम कैसे हो, तो हम कहेंगे how are you, तुम कैसे हो, how are you. और अगर कहना है तुम क्या हो, तो हम कहेंगे what are you, what are you, तुम क्या हो, what are you. आगे क्या, व्हाट्स नेक्स्ट, व्हाट्स नेक्स्ट या फिर what is next, आगे क्या। अब ये सब तो ठीक है, ये सब हो गया, अब आगे क्या करेंगे, आगे क्या, तो इस वाले सेंस में हम कहेंगे व्हाट्स नेक्स्ट या फिर what is next. यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह आएगा लास्ट में, क्वेश्चन मार्क आएगा, यहाँ पर भी हम प्रश्न पूछ रहे हैं। नेक्स्ट है यह सही है, यह सही है, इसे हम English में कहेंगे this is right, this is right. अगर आपको कोई चीज सही लगती है, कोई बात सही लगती है, तो उस वक्त आप क्या कहोगे? This is right, यह सही है। नेक्स्ट है मैं जानता हूँ या फिर मैं जानती हूँ, इसे English में कहेंगे I know. अगर कोई आपको किसी चीज के बारे में बता रहा है और आप उसे पहले से जानते हो उस चीज को, तो आप कहोगे I know, मुझे पता है, मैं जानता हूँ, I know. Next है क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, व्हाट्स हैपनिंग या फिर what is happening, क्या हो रहा है। काफी बार आप अपने फ्रेंड्स को कॉल करते हो और पूछते हो कि क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, तो उस वक्त हम कहेंगे व्हाट्स हैपनिंग, क्या चल रहा है, what is happening, इस तरह से। नेक्स्ट, वह नहीं जाएगा, वह नहीं जाएगा, अगर आप जानते हो कि कोई नहीं जाने वाला है शादी में तो आप कहोगे ये तो नहीं जाएगा, वह नहीं जाएगा, तो इस वाले सेंस में हम कहेंगे he won't go, he won't go या फिर he will not go. Won't ये will not का कॉन्ट्रैक्शन है, सो वह नहीं जाएगा इसे आप कह सकते हो ही वोंट गो या फिर he will not go. इस तरह दो तरह से आप कह सकते हो, वह नहीं जाएगा, he will not go या फिर ही वोंट गो। नेक्स्ट, बाजू में हटो। अगर आपको सामने जाना है और कोई आपके बीच में खड़ा है और अगर आप उसे कहना चाहते हो कि, कि मुझे आगे जाना है, आप जो है वो बाजू में हट जाओ, तो हम इसे यहाँ पर कहेंगे मूव असाइड, मूव असाइड, बाजू में हटो, मूव असाइड। देखिए अगला, यहाँ ध्यान दो, इधर उधर ध्यान मत दो, अपना ध्यान जो है वो यहाँ लगाओ। मैं आपको पढ़ा रही हूँ, आपका ध्यान यहाँ पर होना चाहिए, तो यहाँ ध्यान दो। इसे हम कहेंगे फोकस here, फोकस here, यहाँ ध्यान दो, फोकस here. अगला है रहने दो, कि भाई ये तुम्हारे बस की बात नहीं है, तुम तो रहने ही दो। तो इस वाले सेंस में हम कहेंगे let it be, let it be, रहने दो, लेट इट बी। ओके, चलिए अब हम सीख लेते हैं लास्ट वाले दस मजेदार English के वाक्य। परवाह मत करो। हम कहते हैं ना कि कोई परेशान अगर है तो हम कहते हैं कि टेंशन मत लो, परवाह मत करो, इसकी उसकी या फिर लोगों की चिंता मत करो, परवाह मत करो, तो हम कहेंगे डोंट बॉदर, डोंट बॉदर, परवाह मत करो, डोंट बॉदर। अगला है भरोसा रखो। हम कहते हैं ना कि भगवान पर भरोसा रखो, तो इस वक्त हम कहेंगे have faith in God. So भरोसा रखो इसे हम कहेंगे हैव फेथ, भगवान पर भरोसा रखो इसे कहेंगे have faith in God. Next है पानी ले आओ। आपको पानी अगर चाहिए है, आप किसी के घर में गए हो और अगर आप किसी को कहोगे कि प्लीज पानी लेकर आओ, मुझे पानी चाहिए, पानी लेकर आओ, सो हम कहेंगे please bring water, bring water, पानी ले आओ। और अगर आपको यहाँ पर कहना है कि कृपया मेरे लिए पानी का ग्लास लेकर आओ, सो हम कहेंगे please bring me a glass of water, please bring me a glass of water. अगला देखिए मस्त रहो, मस्त रहो, टेंशन मत लो, मस्त रहो, इसे कहेंगे लाइटन अप, लाइटन अप, मस्त रहो, लाइटन अप। उसके बाद अगर आप कहना चाहते हैं कि पहले आप, काफी बार आप कहते हो अपने किसी फ्रेंड को कि पहले आप, यानी कि पहले आप चलिए, मैं आपके पीछे आ ही रहा हूँ। सो, इस वाले सेंस में यानी कि पहले आप, इस वाले सेंस में हम यहाँ पर कहते हैं आफ्टर you, after you, पहले आप। नेक्स्ट है पीछे हटो, पीछे हटो। अगर आपसे किसी की लड़ाई हो गई है और कोई ज्यादा ही आपके आगे आगे आ रहा है तो आप कहते हो हमेशा कि भाई आगे मत आओ, पीछे हटो। सो हम यहाँ पर कहेंगे इसे बैक ऑफ, बैक ऑफ, पीछे हटो, बैक ऑफ। इसके बाद अगला है सीधे लेटो। डॉक्टर के पास जब आप जाते हो तो डॉक्टर आपसे कहता है कि बेंच पर लेटो, तो उस वक्त वो कहता है सीधे लेटो। सो इसे English में कहेंगे लाई स्टील, लाई स्टील। लेटना इसे English में कहा जाता है लाई। सो सीधे लेटो इसे कहेंगे लाई स्टील। नेक्स्ट is कहीं और देखो, कहीं और देखो। तो इस वक्त आप कहोगे लुक अवे, केवल मेरी तरफ मत देखो, कहीं और देखो। तो इस वाले सेंस में हम कहेंगे लुक अवे, कहीं और देखो, लुक अवे। इसके बाद है शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, इसे कहेंगे काम डाउन, काम डाउन, शांत हो जाओ। और लास्ट में है धक्का मत दो, इसे कहेंगे डोंट पुश, डोंट पुश। अगर आप बस में चढ़ गए हो और कोई आपको बार-बार धक्का दे रहा है तो आप उसे कहोगे धक्का मत दो, यानी कि डोंट पुश। और मुझे धक्का मत दो इसे कहेंगे don't push me, don't push me, मुझे धक्का मत दो। सो गाइज यहाँ पर मैं आशा करती हूँ कि यहाँ पर हमने ये जो 50 English के वाक्य सीखे हैं ये आपको बहुत ही काम आने वाले हैं आपके रोज की बोलचाल में। लेकिन एक चीज मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगी कि ये वाक्य आपको तभी मदद करेंगे, इनका आपको तभी उपयोग होगा सही से जब आप इनको डेली अपने बातचीत में यूज करोगे, इनकी practice करोगे। इनको हफ्ते में 1 से 2 बार आपको जरूर दोहराते जाना है ताकि आपकी English बोलने की जो गाड़ी है वो कभी भी रुके ना, वो बस चलती ही जाए। सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो और अगर आपको लगे कि आज के इस वीडियो के द्वारा आपने कुछ सीखा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में इसको शेयर भी कीजिएगा।
उसी तरह इसी तरह की इजी English लर्निंग वीडियोस को पाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में एक नया टॉपिक आप सब लोगों के लिए लेकर। Till then keep learning, keep practicing, keep sharing, keep watching English यान। Stay connected. Thank you so much for watching this video guys. Bye bye and take care.